गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज जो हमारा टॉपिक है वो है sampling sampling डिज़ाइन यानी निदर्शन। इसको प्रतिचयन भी बोला जाता है। देखिए, हमारी जो ये पेपर है वो है सामाजिक अनुसंधान। देखिए, कोई भी अनुसंधान कार्य जब हम आरंभ करते हैं तो हमारी एक मुख्य समस्या क्या होती है? अध्ययन से संबंधित या अध्ययन विषय से संबंधित इकाइयों का चयन करना, जिनके संबंध में हमें अध्ययन करना होता है। देखिए, सामाजिक अनुसंधान में हम लोग क्या करते हैं? किसी विषय या समस्या का चुनाव करते हैं। विषय या समस्या जो हमारे समाज से संबंधित होती है। जैसे हम कृषकों की समस्याएँ ले लें, पर्वतीय महिलाओं की समस्याएँ या पर्वतीय महिलाओं पर अत्यधिक कार्यभार, ये हमारी समस्या है और ये हमारा अध्ययन का विषय है। अब एक प्रमुख समस्या हमारे सामने आती है, अध्ययन से संबंधित इकाइयों का चयन करना। अध्ययन से संबंधित इकाई मतलब हमारा विषय यदि पर्वतीय महिलाएँ हैं तो पर्वतों पर निवास करने वाली महिलाएँ, उन्हीं का हम लोग अध्ययन करेंगे। तो अध्ययन से संबंधित इकाई हो गई पर्वतीय महिलाएँ। इन इकाइयों का चयन करना, अब अब अगर हम अपने व्यवहारिक दृष्टिकोण से देखें तो पर्वत तो जम्मू कश्मीर से लेके हमारे पूर्वी भारत तक पर्वतों का विस्तार है। ऐसे में हमारे लिए संभव नहीं है कि हम इतने बड़े एरिया का अध्ययन कर सकें या सभी पर्वतीय क्षेत्रों की महिलाओं का अध्ययन कर सकें। तो ऐसे में एक विधि आती है निदर्शन या प्रतिचयन, इंग्लिश में sampling बोलते हैं। उसमें हम क्या करते हैं, समग्र की सभी इकाइयों में से कुछ का चयन कर लेते हैं और उसमें जो भी निष्कर्ष निकलता है उसे संपूर्ण इकाइयों पर लागू कर दिया जाता है। फॉर एग्जाम्पल, मैं उदाहरण के तौर पर आप लोगों को समझाना चाहूँगी कि जब खाना बनाया जाता है, खाने में नमक अगर हमें चेक करना हो तो ज़रूरी नहीं है हमें पहले सारे खाने को खाना पड़े। हम थोड़ा सा खाना या थोड़ा सा चम्मच में लेके उसका स्वाद चखते हैं कि नमक कम है या ज़्यादा है। ऐसे ही जब हमारे शरीर में किसी रोग का समावेश हो जाता है और हम ब्लड sampling कराने जाते हैं तो वो पूरी बॉडी का ब्लड नहीं लेता है। जो लैब वाले होते हैं वो क्या करते हैं, आप सभी जानते हैं टाइफाइड का या अन्य शुगर का, ब्लड शुगर का जब टेस्टिंग होता है कि ब्लड में शुगर है या नहीं है, तो इसके लिए जब हम sampling कराने जाते हैं, ब्लड का टेस्टिंग कराने जाते हैं, तो वो क्या करता है, आपके शरीर में से ब्लड की एक थोड़ी सी मात्रा को लेता है, फिर उसी में वो निष्कर्ष निकालता है कि इसमें ब्लड शुगर से है या नहीं है। अगर रिपोर्ट पॉजिटिव आती है तो पूरे शरीर में यानी ब्लड शुगर है। तो वास्तव में sampling डिज़ाइन, निदर्शन भी हम क्या करते हैं, ज़रूरी नहीं है कि हम किसी विषय को जब अध्ययन करते हैं तो बहुत बड़े एरिया का अध्ययन करें, ऐसे में हमारे बहुत सारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ेगा। तो ऐसे में हम क्या करते हैं, कुछ इकाइयों का चयन कर लेते हैं, उनके माध्यम से जो हमें रिजल्ट प्राप्त होते हैं उसे हम संपूर्ण इकाइयों पर लागू कर लेते हैं। अब हमें इस बात का ध्यान रखना है, निदर्शन का मात्र तात्पर्य ऐसा नहीं है कि समग्र की सभी इकाइयों में से कुछ का प्रतिनिधित्व। वास्तव में इसके साथ-साथ निदर्शन एक ऐसी पद्धति है जिसके द्वारा हम समस्त इकाइयों में से कुछ इकाइयों का चयन जो करते हैं या चुनाव जो करते हैं वो अनेक स्वीकृत कार्यविधियों की सहायता से करते हैं, और वो इस प्रकार करते हैं कि चुनी गई इकाइयाँ संपूर्ण समग्र की विशेषताओं का प्रतिनिधित्व कर सके। क्योंकि कई बार देखो अध्ययन के विषय से संबंधित हमें निदर्शन का प्रयोग करना पड़ता है, और कई बार परिस्थिति, व्यवहार, दृष्टिकोण ये सब क्या होता है अलग-अलग पाया जाता है, क्योंकि ये सामाजिक अनुसंधान है, ये कोई प्राकृतिक या भौतिक अनुसंधान नहीं है। इस सामाजिक अनुसंधान में हमें ऐसी कार्यविधियों की सहायता ली जाती है, और हम ऐसा जब भी हम निदर्शन करें तो हमारे सामने मेन बात यह है कि हम ऐसी विशेषताओं का प्रतिनिधित्व कर सकें जो सबका प्रतिनिधित्व करती हो। इसका तात्पर्य है कि हम संपूर्ण समग्र में को कितने भागों में विभाजित करेंगे, कितनी इकाइयों का चयन करेंगे। अब आपके सामने कुछ समाजशास्त्री हैं, उन्होंने निदर्शन के बारे में अपनी अपनी परिभाषा दी थी। जैसे बोगार्डस के अनुसार निदर्शन किसी पूर्व निर्धारित योजना के अनुसार इकाइयों के एक समूह में से एक निश्चित प्रतिशत का चयन करना है। देखिए, बोगार्डस ने अपनी डेफिनेशन में बताया है कि निदर्शन जो है वो किसी, जो हम पूर्व निर्धारित योजना, जब हम किसी कार्य को करने से पहले योजना बनाते हैं उनमें से एक समूह में से निश्चित प्रतिशत का चयन करना निदर्शन कहलाता है। बोगार्डस को अगर हम विस्तारित रूप से लें तो उनका कहना है कि जब हम कोई योजना बनाते हैं, कार्य करने की योजना है, ठीक है, कार्य करने की योजना यदि किसान से रिलेटेड है, कृषकों से रिलेटेड है, तो कार्य योजना के बनाने के बाद उनमें इकाइयों के एक समूह का निश्चित प्रतिशत, मतलब हमने 50 किसान ले लिए, एक निश्चित प्रतिशत का चयन करना ही निदर्शन कहलाता है। इसी प्रकार गुडे तथा हार्ट के शब्दों में अगर हम निदर्शन की बात करें तो गुडे तथा हार्ट कहते हैं निदर्शन किसी विशाल समग्र का एक छोटा प्रतिनिधित्व है। मतलब बहुत छोटी सी डेफिनेशन है, इजी है, लेकिन इसमें अगर आप शब्दों के ऊपर ध्यान देंगे तो इसका बहुत विस्तृत अर्थ है। जैसे फिर से मैं रिपीट कर रही हूँ, गुड्डे तथा हार्ट कहते हैं निदर्शन किसी विशाल समग्र का एक छोटा प्रतिनिधित्व है। वही जो मैंने आपको ब्लड सैंपलिंग बताई थी, आम मनुष्य के शरीर में ब्लड की अत्यधिक मात्रा पाई जाती है, लेकिन यदि हमारे रोगों के जानने के लिए हम ब्लड का कलेक्ट करते हैं तो वो छोटी मात्रा होती है। तो वही गुड्डे तथा हाथ कहते हैं कि निदर्शन किसी विशेषता का, किसी विशाल समग्र का एक छोटा प्रतिनिधित्व है, मतलब एक छोटा सैंपल इसे कह सकते हैं। इसी प्रकार श्रीमती पीवी यंग, अगर श्रीमती पीवी यंग की बात करें तो आपने किताब लिखी थी scientific social survey and research. Shrimati PV Young ने scientific social survey and research में निदर्शन को परिभाषित करते हुए लिखा है कि एक सांख्यिकीय निदर्शन उस संपूर्ण समूह अथवा योग का एक लघु चित्र अथवा प्रतिनिधित्व अंश है जिसमें से वह निदर्शन लिया गया है। देखिए, अगर हम सभी परिभाषाओं का जानें और गंभीरतापूर्वक उनके ऊपर विचार करें तो कहीं ना कहीं उनका जो केंद्र बिंदु है वो उसी छोटे प्रतिनिधित्व, लघु प्रतिनिधित्व की बात करता है जिसे हम एक संपूर्ण समग्र में से चयन करते हैं। तो पीवी यंग भी कहती हैं कि एक सांख्यिकी निदर्शन उस संपूर्ण समूह अथवा योग का एक लघु चित्र अथवा प्रतिनिधि अंश है, मतलब एक बहुत बड़े समूह में से कुछ को चयन कर लेना और वह जिस निदर्शन कहलाता है। मतलब संपूर्ण समूह में से जो हमारा अध्ययन विषय है कुछ लोगों का या अध्ययन की इकाइयों को चयन कर लेना, ले लेना, और ये क्या कहलाता है, ये निदर्शन कहलाता है। तो वास्तव में निदर्शन है संपूर्ण की सभी इकाइयों में से कुछ का प्रतिनिधित्व, और वास्तव में कुछ का जो प्रतिनिधित्व है वो स्वीकृत कार्यविधियों की सहायता से किया जाता है कि जो कार्यविधियां स्वीकृत है उन्हीं के माध्यम से वह संपादित किया जाता है।
स्टूडेंट, अब आता है एक उत्तम निदर्शन की आवश्यक विशेषताएं, मतलब वास्तव में essential features of a good sampling या गुड सैंपल। एक अच्छे निदर्शन हम कब मानते हैं, उसके लिए क्या आवश्यक दशाएं या विशेषताएं हैं, उस पर हम बात करेंगे। टू द पॉइंट्स अगर हम इसको डिस्कस करें तो पहला इसमें आता है समग्र का प्रतिनिधित्व, रिप्रेजेंटेटिव ऑफ यूनिवर्स। हमेशा जो निदर्शन में हम इकाइयों का चयन करते हैं वो संपूर्ण इकाइयों का प्रतिनिधित्व करती हो। इकाइयाँ ऐसी हो जैसे मैंने अभी आपको बताया था पर्वतीय महिलाओं की समस्याएं, ऐसे में जो हम अध्ययन की इकाइयों का चयन करेंगे, पर्वतीय महिलाओं का चयन करेंगे, वो ऐसे क्षेत्र का चयन करेंगे जो संपूर्ण महापर्वतीय क्षेत्रों का प्रतिनिधित्व करती हो। तो वास्तव में एक अच्छे निदर्शन की विशेषता है कि वो संपूर्ण या समग्र का प्रतिनिधित्व करता हो। सेकंड इसकी विशेषता आती है समुचित आकार, अप्रोप्रिएट साइज। देखिए, अगर हम एक अच्छे निदर्शन या प्रतिचयन का जब प्रयोग करते हैं तो सबसे बड़ी विशेषता आती है उसका साइज़। कभी भी निदर्शन का बहुत बड़ा आकार अध्ययन की सफलता के लिए उपयोगी नहीं माना जाता है। अध्ययन की सफलता इस बात पर निर्भर करती है कि हमारे निदर्शन या इकाइयों का जो आकार है वो कैसा है। जैसा कि मैंने अभी-अभी आपको बताया था कि जैसे हम पर्वतीय महिलाओं का अध्ययन करते हैं, पर्वतीय जो क्षेत्र है वो जम्मू कश्मीर से लेकर और हमारे पूर्वी भारत तक वो विस्तृत है। तो ऐसे में हमारे सामने प्रश्न उठता है कि हम इतने बड़े अध्ययन क्षेत्र का हमारे लिए अध्ययन करना संभव नहीं है। तो अध्ययन क्षेत्र और उसका आकार अध्ययन की सफलता के लिए महत्वपूर्ण होता है। यदि नि-, निदर्शन, देखिए बहुत छोटा भी नि-, अ, अ, निदर्शन यदि बहुत छोटे आकार का होता है तो, तो भी हम सभी का समग्र का प्रतिनिधित्व नहीं कर पाते, और यदि निदर्शन बहुत बड़ा होता है तो भी हम इन इकाइयों का गहन और सूक्ष्म अध्ययन नहीं कर पाते। तो ऐसे में यहाँ ध्यान देने योग्य महत्वपूर्ण बात यह है कि निदर्शन में अध्ययन के क्षेत्र का जो आकार है या चयन है, इकाइयों का जो चयन है, ना तो बहुत अधिक विस्तृत होना चाहिए, ना ही बहुत अधिक छोटा होना चाहिए। ये इस पर निर्भर करता है। नेक्स्ट इसकी विशेषता जो है वो है अध्ययन विषय के अनुरूप, conformity with subject of study.
अब हमारे सामने एक विशेषता ही है, हमेशा इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि जो भी निदर्शन है वो हमेशा अध्ययन विषय से संबंधित या अध्ययन विषय से प्रत्यक्ष संबंधित होना चाहिए, क्योंकि हम वैज्ञानिक निष्कर्ष तभी प्राप्त कर सकते हैं जब हम निदर्शन जो हो हमारा अध्ययन विषय से प्रत्यक्ष संबंध रखता हो। जैसे कई बार हम देखते हैं अध्ययनकर्ता यदि बाल अपराध, महिलाओं की समस्याएं, इन सब का अध्ययन करता है तो निदर्शन के अंतर्गत केवल बाल अपराधियों का ही समावेश हो। मतलब जैसा हमारा अध्ययन का विषय है बाल अपराधियों का अध्ययन, तो हमारी जो इकाई होगी, जो हमारी सैंपलिंग होगी, हम उन्हीं बाल अपराधियों को चयन करेंगे जिन्होंने कुछ अपराध किया हो, क्योंकि यह तभी प्रासंगिक हो सकेगा या तभी यह वैज्ञानिक हो सकेगा जब हम निदर्शन अध्ययन विषय से संबंधित करते हैं। अध्ययन की इसमें निदर्शन की अगर हम अन्य विशेषता की बात करें तो अध्ययन की अन्य विशेषता में नेक्स्ट है व्यक्तिगत पक्षपात से स्वतंत्र, फ्री फ्रॉम इंडिविजुअल बायस। मतलब एक श्रेष्ठ निदर्शन वही होता है जिसमें अध्ययन की इकाइयों का चुनाव करते समय व्यक्तिगत इच्छा और पसंद को महत्वपूर्ण ना माना जाए। ऐसा नहीं है कि आप किसी अध्ययन विषय में महिलाओं का अध्ययन कर रहे हैं तो अध्ययन की इकाइयों का चयन करते समय आप ये कदापि ना करें कि जो महिलाएं हैं आप अपने पसंद की महिलाएं या अपने इच्छा अनुसार कि हम उनका चयन करेंगे, उनको लेंगे, वो सही आंसर देंगे, ऐसा नहीं होता। अध्ययन तभी वैज्ञानिक कहलाता है जब हम बिल्कुल निष्पक्ष होकर, व्यक्तिगत पक्षपात से स्वतंत्र होकर निष्कर्ष या निदर्शन की इकाइयों का चयन करते हैं। तो हमेशा निदर्शन का आयोजन करते समय इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि जो भी निदर्शन है वो व्यक्तिगत पक्षपात से स्वतंत्र हो। नेक्स्ट इसमें आता है होमोजेनिटी, मतलब सजातीयता। देखिए, सजातीयता का अर्थ वास्तव में अगर हम देखें तो निदर्शन के अंतर्गत चुनी गई इकाइयों में बहुत अधिक विरोधी विशेषताएं ना पाई जाती हों। मतलब ऐसा ना हो जो हमने विशेषताएं ली हैं वो एक दूसरे के विपरीत हो। देखिए, चूँकि ये निदर्शन या जितनी भी मैं आपको विशेषताएं बता रही हूँ ये सामाजिक अनुसंधान से संबंधित हैं और सामाजिक अनुसंधान मैंने आपको बताया था यह भौतिक या प्राकृतिक अनुसंधान नहीं है जिसमें व्यक्तिगत हित या लगाव ना हो। ये हम ही मनुष्य के द्वारा हम ही मनुष्य के बीच में से कुछ विषयों समस्याओं का अध्ययन किया जाता है। तो ऐसे में क्या होता है, कई बार पक्षपात, भेदभाव और तर्क वितर्क इन सब के कारण अनुसंधान में कठिनाई आती है। तो ऐसे में हमें सजातीयता को भी महत्वपूर्ण स्थान देना है, क्योंकि जो हमने इकाइयाँ चयन की है ऐसा ना हो उनमें बहुत अधिक विरोधाभास हो, बहुत अधिक एक दूसरे के विपरीत हो। अगर ऐसा होगा तो अध्ययन कभी भी वैज्ञानिक और निष्पक्ष नहीं हो सकता। इसी प्रकार इसकी नेक्स्ट विशेषता है तर्क पर आधारित, लॉजिकली साउंड। देखिए, किसी भी अच्छे निदर्शन की एक आवश्यक विशेषता यह है कि उसमें वैज्ञानिकता हो। वैज्ञानिक जहां एक और तो किसी निश्चित कार्य प्रणाली पर आधारित होता है, वहीं इसमें तर्क का स्थान भी अत्यधिक महत्वपूर्ण होता है। मैंने फिर रिपीट कर रही हूँ, हम समाज की इकाइयों का चयन कर रहे हैं, ये सामाजिक अनुसंधान है और अनुसंधान हम ही लोगों के बीच में से कुछ ही लोगों का अध्ययन हो रहा है। तो ऐसे में हमारे सामने प्रश्न उठता है, यदि हम लॉजिक्स या तर्क को स्थान नहीं देंगे तो हमारा अध्ययन क्या होगा, वैज्ञानिक नहीं बन पाएगा, लॉजिकल नहीं होगा। तो हमारे लिए महत्वपूर्ण है कि निदर्शन से संबंधित प्रविधियां चाहे कितनी भी विकसित हो, अनुसंधानकर्ता तर्क और ज्ञान का उपयोग किए बिना एक अच्छा निदर्शन प्राप्त नहीं कर सकता। मतलब हम निदर्शन से संबंधित विधियों को कितना एक्सटेंडेड कर दें, कितना विकसित करते हैं, लेकिन वास्तविक निष्पक्ष और वैज्ञानिक अध्ययन तभी संभव है जब हम तर्क या लॉजिक्स का इस्तेमाल अपने निदर्शन में करें। और साथ ही साथ अनुसंधानकर्ता इकाइयों का इस प्रकार चयन करे कि जो संपूर्ण समग्र का प्रतिनिधित्व करती हो। और दूसरों, दूसरी क्या है इसमें कि विषय की प्रकृति के अनुसार ही निदर्शन के आकार और उसकी चुनाव विधि का निर्धारण किया जाता हो। बार-बार इसी बात को ध्यान दिया जा रहा है क्योंकि तर्क वास्तव में लॉजिक क्या है कि जब हम निदर्शन का चयन कर रहे हैं, हम इकाइयों का चयन कर रहे हैं, तो सबसे पहली बात कि वो जो हमारे अध्ययन विषय है उसका समा-, समग्र का संपूर्ण प्रतिनिधित्व करती हो और साथ ही साथ उसका आकार ऐसा हो जो हमारे अध्ययन को और निदर्शन को वैज्ञानिक और निष्पक्ष ठहराता हो। अंतिम इसकी विशेषता है बेस्ड ऑन प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस, व्यवहारिक अनुभव पर आधारित निदर्शन की विशेषता, यानी व्यवहारिक अनुभव पर आधारित। देखिए, ये अध्ययनकर्ता पर निर्भर करता है। अभी मैंने आपको लॉजिक्स की बात की है। देखिए, हमें संपूर्णता के रूप में निदर्शन का अध्ययन करना है तो लॉजिक के साथ साथ व्यवहारिक अनुभव, अध्ययनकर्ता के व्यवहारिक अनुभव का भी समावेश होना आवश्यक होता है। क्योंकि कई बार व्यवहारिक ज्ञान क्या होता है, फॉर एग्जाम्पल जैसे हमने अध्ययन करना है, हमने अध्ययन करना है कला संकाय और वाणिज्य विज्ञान के छात्र छात्राओं का कि इनकी क्या-क्या समस्याएं आती हैं रोजगार को लेकर। ऐसे में अब हमारे तर्क के साथ-साथ व्यवहारिक ज्ञान भी महत्वपूर्ण होता है। हम किसी ऐसी यूनिवर्सिटी का चयन कर लें जहां सिर्फ कला संकाय के या विज्ञान संकाय के ही छात्र छात्राओं, वाणिज्य के ना हो, तो फिर हम ऐसे संपूर्णता के रूप में अध्ययन कैसे कर पाएंगे। तो ऐसे में क्या होता है, हम ऐसी इकाइयों का चयन करें, ऐसे क्षेत्र का चयन करें कि जिसमें तीनों संकाय के छात्र छात्राएं मौजूद हो, तो तर्क के साथ-साथ व्यवहारिक अनुभव भी निदर्शन के लिए महत्वपूर्ण माने जाते हैं। तो इस प्रकार एक श्रेष्ठ निदर्शन एक अत्यधिक तुलनात्मक शब्द होता है। इसमें हमें बहुत सारी बातों का ध्यान रखना होता है। समग्र की सभी इकाइयों का प्रतिनिधित्व करे, संपूर्ण क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करे, समुचित आकार हो, तर्क पर आधारित हो, व्यवहारिक अनुभव एवं ज्ञान हो, तो उसके माध्यम से हम कह सकते हैं कि जो हम निदर्शन, जो हम इकाइयों का चयन करेंगे, उससे अध्ययन और हमारा जो निष्कर्ष होगा वो क्या होगा, वैज्ञानिक होगा। किसी भी अध्ययन को और अधिक वैज्ञानिक बनाने के लिए, निष्पक्षता पूर्वक अध्ययन करने के लिए निदर्शन की इन सभी विशेषताओं को ज्ञात रखना बहुत आवश्यक है। तो ये था स्टूडेंट निदर्शन और इसकी विशेषताएं। इसमें से एक प्रश्न बनता है, आप सभी नोट कर सकते हैं कि निदर्शन को परिभाषित कीजिए और एक अच्छे निदर्शन की विशेषताओं को विस्तृत रूप से बताइए। फिर से रिपीट कर रही हूँ, निदर्शन को परिभाषित कीजिए तथा एक निदर्शन की अच्छी विशेषताओं को विस्तृत रूप से बताइए। ये इसका आंसर है, आप इसको कम्प्लीटली पढ़ लीजिएगा। मेरे पास नोट्स भी अवेलेबल हैं, आप मुझसे नोट्स के लिए कांटेक्ट कर सकते हैं। Have a nice day, bye.